दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर के आया हूँ C U E T P G twenty twenty two के जितने भी एस्पिरेंट्स हैं उन सभी के लिए, बिकॉज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं C U E T P G twenty twenty two के जो है एक्सपेक्टेड कट ऑफ्स के बारे में बात करने वाले हैं। एंड इसी वीडियो में हम बात करने वाले हैं सबसे पहले जो है ट्वेंटी ट्वेंटी वन यानी जो है लास्ट ईयर का जो कट ऑफ था वो कितना गया था। मैक्सिमम कोर्सेज के बारे में कवर करेंगे इस वीडियो में सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब का। ओके, यहाँ पे जितने भी जो MSc कोर्सेज जो आपका प्रोवाइड कराती है, पीजी के जो courses central university of Punjab provide कराती है, उसमें से मैक्सिमम कोर्सेज के कट ऑफ्स के बारे में मैं आपको बताऊंगा। लास्ट ईयर जो है क्या कट ऑफ थे एंड इस ईयर जो है कितने कट ऑफ जा सकते हैं उसी के बारे में बताऊँगा। और वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है आप सभी के लिए, बिकॉज इससे आपको एक आइडिया मिलेगा कि कितने मार्क्स आ रहे हैं आपके आउट ऑफ 400। ओके, पहले ही क्लिक कर दूं, आउट ऑफ 400 आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, लास्ट ईयर कितने कट ऑफ्स गए थे, तो आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं उसके बेसिस पे जो है आपको एडमिशन मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, उसी के बारे में जो है यहाँ पे आपको एक बेसिक आइडिया मिल जाएगा। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को अंतिम तक जरूर देखना और उससे पहले चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना, बिकॉज आप सभी के लिए इस तरह की अपडेट जो है, इस तरह की वीडियोस ऑलवेज चैनल पर मैं लेकर के आते रहता हूं। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब है, जो भी MSc के कोर्सेज प्रोवाइड करती है, उसमें से मैक्सिमम कोर्सेज के बारे में बात करेंगे, जिसे सबसे पहला कोर्स है हमारा MSc in chemistry specialisation in applied chemistry के बारे में बात करने वाले हैं। ओके, इसमें जो है कट ऑफ्स के बारे में बताऊंगा। लास्ट ईयर जो है, जो आपका मेरिट लिस्ट गया था वो कितने मार्क्स तक गया था। ओके, तो सबसे पहला अनरिजर्व्ड कैटेगरी के बारे में अगर हम यहाँ पे बात करेंगे, ओके, तो इसमें आपका सबसे पहला गया था 231 मार्क्स पे जो है आपको एडमिशन मिला था। एंड बाद के टाइम पे जो है जो ओपन काउंसलिंग वगैरह होती है इसमें जो है और भी मार्क्स कम जाते हैं, लेकिन यहाँ पे एक जनरल आइडिया दे रहा हूँ कि 231 यहाँ पे गया था last year, okay, unreserved category में। देन ओबीसी कैटेगरी में आपका जो है यहाँ पे कितना गया था, 191 मार्क्स गया हुआ था। देन एससी कैटेगरी में जो है आपका 126 मार्क्स गया हुआ था। एंड एसटी कैटेगरी में जो है 100 मार्क्स तक जो है आपका गया था। एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में जो है 220 मार्क्स गया था। इतने मार्क्स के अंडर वाले जो भी एस्पिरेंट्स हैं उन सभी को जो है इसमें एडमिशन मिल गया था, इतने मार्क्स वाले को। ओके, तो ये MSc इन अप्लाइड Chemistry वाले स्टूडेंट्स के लिए है, तो इस चीज़ को आप यहाँ पे ध्यान देना। अब हम बात करने वाले हैं अपने नेक्स्ट यहाँ पे MSc इन बायो इन्फॉर्मेटिक्स के बारे में बात करने वाले हैं, जिसमें आपका अनरिजर्व्ड कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए जो है 210 गया था। ओके, 210 मार्क्स पे जो है एडमिशन मिल गया था। ओबीसी कैटेगरी की अगर हम बात करेंगे तो 167 मार्क्स गया था। एससी कैटेगरी के लिए अगर हम बात करें तो ये 146 मार्क्स गया था। ओके, एंड एसटी कैटेगरी के लिए जो है 155 मार्क्स गया था। एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए बता दूं आपको मैं, ओके, ये आपका 176 मार्क्स गया था। इतने मार्क्स तक में जो है आपको एडमिशन मिल गया था। अगर आप इसी मार्क्स के अराउंड आ रहे हैं तो आपको एडमिशन मिलने के जो है MSc इन बायो इन्फॉर्मेटिक्स में जो है मैक्सिमम चांसेज है। नेक्स्ट कोर्स हम लेते हैं बॉटनी। MSc इन बॉटनी के बारे में बात करेंगे तो अनरिजर्व्ड कैटेगरी में जो है आपका यहाँ पे 187 मार्क्स में आपको एडमिशन मिल गया था।
ओके, ओबीसी कैटेगरी में जो है आपको यहाँ पे 169 मार्क्स में एडमिशन मिला था। देन आपका एससी कैटेगरी में जो है आपका ओके 143 मार्क्स पे आपको एडमिशन मिला था। एंड एसटी कैटेगरी में जो है 133 मार्क्स में एडमिशन मिला था। एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी यहाँ पे ध्यान देना 176 मार्क्स आपका यहाँ पे गया था। यहाँ पे ईडब्ल्यूएस कैटेगरी फोर जो है आपका अब बोटनी कोर्सेज के लिए। अब नेक्स्ट कोर्स हम बात करने वाले हैं जो कि हमारा है MSc in medicinal chemistry. Okay, medicinal chemistry के बारे में अगर हम बात करेंगे तो अनरिजर्व कैटेगरी में 229 मार्क्स गया था। ओके, इतना मार्क्स गया था। देन ओबीसी कैटेगरी में जो है आपका 191 मार्क्स पे एडमिशन मिल गया था। आउट ऑफ 400 बात कर रहा हूँ मैं, पहले ही क्लियर कर दूँ। देन एससी कैटेगरी में जो है ओके, एससी कैटेगरी में 119 मार्क्स गया था। देन एसटी कैटेगरी में जो है आपका 96 मार्क्स पे एडमिशन मिला था। एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में जो है आपका 189 मार्क्स पे जो है आपको एडमिशन मिल गया था। तो ये इतने सारे इसके जो भी जो है कट ऑफ थे मेडिसिनल Chemistry के। अब हम बात करने वाले हैं अपने नेक्स्ट कोर्स के बारे में। ओके, नेक्स्ट कोर्स हमारा कौन सा है, MSc in Chemistry के बारे में बात करने वाले हैं। MSc in Chemistry में बात करेंगे तो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए जो है आपका 240 मार्क्स पे जो है आपको एडमिशन मिला था इसमें। ओके, देन ओबीसी कैटेगरी के लिए 209 मार्क्स तक यहाँ पे कट ऑफ गया था। एससी कैटेगरी में जो है 159 मार्क्स पे एडमिशन मिला था यहाँ पे। एंड एसटी कैटेगरी में 120 मार्क्स गया था। एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में जो है 220 मार्क्स पे जो है एडमिशन दे दिया गया था। तो ये सारे MSc Chemistry के जो यहाँ पे कट ऑफ्स थे। ओके, तो इतनी स्टूडेंट अगर आपके इतने मार्क्स आ रहे हैं तो आपको एडमिशन ईजिली मिल जाएगा। अब यहाँ पे बात करने वाले हैं जियोलॉजी के बारे में। MSc इन जियोलॉजी के बारे में अगर आप बात करो तो यहाँ पे ध्यान देना सबसे पहला अनरिजर्व कैटेगरी के 259 मार्क्स गया था। ओके, बहुत ज़्यादा मार्क्स यहाँ पे गया था last year. And OBC category के 235 एंड एससी कैटेगरी के लिए जो है 148 मार्क्स मिला था। एसटी कैटेगरी के लिए 147 एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए 231 मार्क्स पे जो है आपका एडमिशन मिला था यहाँ पे। तो ये थी आपके जियोलॉजी के कट ऑफ थे लास्ट ईयर के। अब यहाँ पे हम बात करने वाले हैं यहाँ पे थियोरेटिकल एंड कंप्यूटेशनल Chemistry के बारे में अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे देखो अनरिजर्व के लिए जो है आपको यहाँ पे 210 गया था। ओके, ओबीसी कैटेगरी के लिए 189 गया था। एससी कैटेगरी के लिए 107 गया था। अब देखो एसटी कैटेगरी में ये मात्र गया था 51 मार्क्स, बहुत कम मार्क्स गया था। एंड यहाँ पे ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए 189 मार्क्स दिया हुआ था। ओके, तो ये आपका हो गया थियोरेटिकल एंड कंप्यूटेशनल Chemistry का कट ऑफ। ओके, अब नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करने वाले हैं, नेक्स्ट हमारा है MSc इन मैथमेटिक्स के बारे में बात करेंगे। तो मैथमेटिक्स में अनरिजर्व में 230 यहाँ पे लो मार्क्स गया सबसे। देन ओबीसी कैटेगरी में 211 गया था। एससी कैटेगरी में 142 मार्क्स पे एडमिशन मिला था। एंड उसके बाद में जो है एसटी कैटेगरी में जो है 126 मार्क्स पे मिला था admission. And EWS category में जो है 219 मार्क्स पे जो है आपको एडमिशन मिल गया था। ओके, तो ये आपका मैथमेटिक्स वाले के लिए हो गया। अब यहाँ पे हमारा लास्ट और यहाँ पे इंपॉर्टेंट है MSc इन Physics के बारे में बात करेंगे। अनरिजर्व के लिए जो है 193 मार्क्स गया था।
Then OBC category के लिए 174 मार्क्स गया था। एससी कैटेगरी के लिए जो है आपका 121 गया था। एसटी कैटेगरी के लिए 105 एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए जो है 170 था। तो ये आपका जो है एक ओवरऑल जो है यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट जो भी यहाँ पे मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन थे, ये आपके मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन थे। अब यहाँ पे जो है लास्ट में जो है ये आपके थे। अब इस ईयर के एक्सपेक्टेड कट ऑफ्स के बारे में जो है हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। कितने मार्क्स पर जो है अगर आप इस बार लेकर के आ रहे हो तो एक राउंड फिगर मैं आपको बताऊंगा, राउंड मार्क्स बताऊंगा कि इतने मार्क्स जो भी कैटेगरी के स्टूडेंट लेकर के आओगे तो आपको एडमिशन लेने के लिए जो है सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में जो है अब प्रॉब्लम नहीं फेस करना पड़ेगा। इसमें से मैं आपको कैटेगरी बता दूँ यहाँ पे। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दो कैटेगरी बताता हूँ। सबसे पहले जो एस्पिरेंट्स यहाँ पे फर्स्ट में मैं बता दूँ आपको, ओके, MSc इन जो है Chemistry में आए हुए हैं, यानी अप्लाइड Chemistry में फर्स्ट कोर्स। सेकंड कोर्स यहाँ पे बता दूँ मैं आपको MSc in bio informatics, okay. और थर्ड कोर्स मैं आपको बता दूँ यहाँ पे आपका यहाँ पे मेडिसिनल Chemistry के एस्पिरेंट्स, ओके, मेडिसिनल Chemistry के एस्पिरेंट्स के बाद में जो है आपका MSc Chemistry के लिए हो गया, ओके, MSc Chemistry का यहाँ पे हो गया। देन उसके बाद में जो है आपका यहाँ पे जियोलॉजी के लिए हो गया, जियोलॉजी के जो भी एस्पिरेंट्स हैं उन सभी के लिए। देन आपका जो यहाँ पे थियोरेटिकल एंड कंप्यूटेशनल Chemistry के लिए, देन उसके बाद में जो है आपका मैथमेटिक्स के लिए, ओके, मैथमेटिक्स के लिए। मतलब जो है दो कोर्सेज के बारे में अभी मैंने नहीं बात किया है, जो भी जितने भी सब्जेक्ट के बारे में मैंने यहाँ पे वीडियो में बात किया है, ये सारे जो कोर्सेज यहाँ पे आपको नज़र आ रहे हैं, अगर इन कोर्सेज में अगर आपको एडमिशन चाहिए तो अनरिजर्व कैटेगरी में जो है यहाँ पे आपको 230 प्लस लेकर के आना पड़ेगा, तभी आपको जो है ईजिली एडमिशन मिलेगा इन सारे कोर्सेज में, जिसमें से कुछ कोर्सेज जिसमें 250 प्लस भी आपको लेने पड़ेंगे, लेकिन 230 प्लस मैं यहाँ पे जो है एक ओवरऑल बता रहा हूँ अनरिजर्व कैटेगरी में इन सारे कोर्सेज जिसके बारे में मैंने बताया उसमें जो है आपको एडमिशन ईजिली मिल जाएगा। अब यहाँ पे ओबीसी कैटेगरी के बारे में बात करें इन सारे कोर्सेज के लिए तो आपको कितने मार्क्स में एडमिशन मिलेगा उसके बारे में बताता हूँ। यहाँ पे आपको 210 प्लस आप मार्क्स लेकर के आओ तो आपको ईजिली एडमिशन जो है इन सारे कोर्सेज मिलेगा, जिसमें से जो है आपका इसका रेंज वेरी करेगा, बता दूँ आपको मैं 190 से लेकर के जो है 210 मार्क्स तक जो है वेरी करेगा। यहाँ पे इतने मार्क्स तक अगर आपके आ रहे हैं तो इतने मार्क्स तक में जो है आपको ओबीसी कैटेगरी में एडमिशन मिल जाएगा इनमें से किसी भी कोर्सेज में। अब देखो नेक्स्ट आपका एससी कैटेगरी के बारे में बात कर रहे हैं, ओके, एससी कैटेगरी में जैसे कि मैंने यहाँ पे कट ऑफ देखा तो 150 प्लस मार्क्स पे जो है आपको एडमिशन यहाँ पे ईजिली मिल जाएगा। 150 से लेकर के जो है 160 मार्क्स तक जो है आप यहाँ पे रखो, इससे ऊपर ही आएगा तो ज़्यादा बेटर होगा, लेकिन इतने मार्क्स आ रहे तो आपको इनमें एडमिशन मिल जाएगा। और सिमिलरली जो है एसटी कैटेगरी के एस्पिरेंट्स की अगर हम बात करें तो कुछ कोर्सेज को छोड़ करके जो है आपका यहाँ पे, जैसे कि आपका कोर्सेज है यहाँ पे अगर आप बात करो जियोलॉजी को छोड़ के जो है एसटी कैटेगरी में जो है अगर आपका 130 प्लस से लेकर जो है 150 प्लस के बीच में अगर आपका आ रहा है तो एसटी कैटेगरी में एडमिशन मिल जाएगा। And E W S category का जो है टू टू हंड्रेड से लेकर के जो है आपका टू हंड्रेड ट्वेंटी के प्लस आ रहा है तो आपको जो है इन सारे कोर्सेज में एडमिशन मिल जाएगा ईजिली। तो ये मैंने बाकी सारे कोर्सेज बता दिया। अब यहाँ पे मैंने दो तीन कोर्सेज के बारे में छोड़ा था मैंने, जो कि आपका है बोटनी, ओके बोटनी हो गया एंड उसके बाद में जो है आपका फिजिक्स हो गया। इन दोनों कोर्सेज के लिए अगर हम बात करें तो इसका कट ऑफ थोड़ा लो जाएगा। यहाँ पर 210 प्लस अगर आप मार्क्स लेकर के आ रहे हो तो जनरल में एडमिशन मिल जाएगा। ओबीसी कैटेगरी के लिए जो है आप यहाँ पे अगर ध्यान दोगे तो आप सिंपली जो है 180 प्लस लेकर के आ रहे हो तो आपको एडमिशन ईजिली मिल जाएगा। एंड एससी कैटेगरी की अगर बात करोगे तो 150 प्लस इसके लिए भी जाएगा। एसटी कैटेगरी के लिए जो है 130 प्लस मार्क्स पे जो है आपको एडमिशन मिल जाएगा। ओके, मेनली 140 इसको लोग ज़्यादा अच्छा रहेगा, 140 मार्क्स में ज़्यादा बेटर तरीके से जो है आपको ईजिली एडमिशन मिल जाएगा। एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में जो है 185 प्लस अगर आपके यानी 190 प्लस अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं ना तो आपको एडमिशन मिल जाएगा इन सारे कोर्सेज में। तो ये मेरे तरफ से जो है एक कट ऑफ्स का एक यहाँ पे जनरल मैंने आपको बता दिया कि इतने मार्क्स इस ईयर अगर आपके आ रहे हैं, जो भी कोर्सेज के बारे में बताया, तो आपको एडमिशन लेने से कोई नहीं रोक सकता है। तो ये एक डेटा था जो कट ऑफ्स के बारे में मैंने लास्ट ईयर एंड इस ईयर के कट ऑफ्स के बारे में मैंने जो है आपको बता दिया। तो अगर ये अपडेट आपको, ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट साथ में नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स।